हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है Radhey sir reasoning YouTube channel पर। दोस्तों, अभी एक वैकेंसी आई है आज और उसका न्यूज़पेपर में नोटिफिकेशन आया है, तो ऑफकोर्स ये जो 27 तारीख इसका स्टार्ट हो जाएगा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन। और ये है EPFO employee provident fund organisation की वैकेंसीज हैं, जिसमें एसएसए का वैकेंसी आया है। यहाँ पे देखो, और ये जो पैटर्न है इसका बैंकिंग पैटर्न से रिलेट करता है, बिल्कुल बैंकिंग पैटर्न वाला ही है। तो जो आप बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं वो डेफिनेटली इसको अप्लाई कर सकते हैं। और एक अच्छी वैकेंसीज हैं, सेंट्रल जो सेंट्रल की वैकेंसीज हैं, ये सेंट्रल की वैकेंसीज हैं और एक अच्छी वैकेंसीज हैं, यहाँ पे आप इसको ट्राई कर सकते हैं। इसके बारे में जान लेते हैं। तो पोस्ट है social security assistant SSA, social security assistant, और ये है आपका EPFO, EPFO की तरफ से वैकेंसीज हैं, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। इसका छब्बीस सौ चौहत्तर वैकेंसीज हैं, दो हज़ार छः सौ चौहत्तर वैकेंसीज हैं। और इसका आपका क्या होना चाहिए, डिग्री होना चाहिए, बैचलर डिग्री होना चाहिए, और टाइपिंग स्पीड है वो तो नॉर्मल है, बाकी आपको बैचलर डिग्री होनी चाहिए, अठारह से सत्ताईस साल आपका होना चाहिए। और इसका जो स्केल है वो भी एक अच्छा स्केल है, मतलब ओवरऑल अगर हम आ, मिलाते हैं अलाउंसेज को सारों को ऐड करते हैं तो फोर्टी फाइव से फिफ्टी थाउजेंड के आसपास इसकी सैलरी बनती है, फोर्टी फाइव से फिफ्टी थाउजेंड के आसपास इसकी सैलरी बनती है, ठीक है। तो यहाँ पे स्टेनोग्राफर की भी है जिसमें ट्वेल्थ पास कर सकते हैं, लेकिन बेसिकली उसमें वैकेंसी कम है। सबसे मेन है आपका SSA, social security assistant SSA, और इसमें छब्बीस सौ चौहत्तर वैकेंसीज हैं। इसका पैटर्न एग्जाम पैटर्न से बिल्कुल हूबहू होता है। और इसकी जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा सत्ताईस मार्च से स्टार्ट होगा। कब से स्टार्ट होगा? सत्ताईस मार्च से स्टार्ट होगा इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन। एंड इसके अगर मैं पैटर्न की बात करूं तो आपका जो Prelims का पैटर्न है बिल्कुल बैंकिंग जैसा पैटर्न रहता है। रीजनिंग में जैसे थर्टी फाइव क्वेश्चन होते हैं, थर्टी फाइव मार्क्स, ट्वेंटी मिनट्स का, ठीक है। सेक्शनल टाइमिंग होती है। क्वांट का आपका थर्टी फाइव क्वेश्चन ट्वेंटी मिनट्स, और इंग्लिश में भी थर्टी फाइव, सॉरी इंग्लिश में थर्टी क्वेश्चन होते हैं। इंग्लिश में क्या होते हैं, थर्टी क्वेश्चन होते हैं और ट्वेंटी मिनट्स। तो जैसे एग्जाम का Prelims का फेज होता है, बैंक का, बैंक का होता है जैसे, वैसे ही इसका पैटर्न है। जैसे बैंकिंग पैटर्न है एग्जाम का, वैसे इसका पैटर्न है। मेंस का भी आपका जैसे पीओ मेंस का होता है ना, वैसे इसका मेंस का भी है। तो मेंस का अगर आप एक बार जान लें थोड़ा सा, जिससे कि आपको अप्लाई करने में आसानी रहेगी। इंग्लिश में थर्टी क्वेश्चंस, फोर्टी मार्क्स और थर्टी मिनट्स का होता है, सेक्शनल टाइमिंग है। रीजनिंग का फोर्टी क्वेश्चंस और सिक्सटी मार्क्स का, सबसे ज़्यादा जो वेटेज है वो क्वांट का और रीजनिंग का होता है, ठीक है। तो रीजनिंग में फोर्टी क्वेश्चंस और सिक्सटी मार्क्स के होते हैं और थर्टी फाइव, थर्टी फाइव आपको मिनट्स मिलती है। जीए में आपका फोर्टी क्वेश्चंस, फोर्टी मार्क्स और ट्वेंटी मिनट्स मिलते हैं, और एक डेस्क्रिप्ट का भी इसमें पेपर होता है। तो जैसा आपका बैंकिंग का पीओ मेंस का पैटर्न है वैसे इसका पैटर्न होता है। तो जो बैंकिंग तैयारी कर रहे हैं, जो बैंकिंग एस्पायरेंट है, वो इसको जरूर कंसिडर कर सकते हैं और इसको भर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया, इसका जो रजिस्ट्रेशन है वो आपका सत्ताईस मार्च से स्टार्ट होगा। तो अपना माइंड आप बना सकते हैं इसको अप्लाई करने के लिए और इसके आधार पे आप तैयारी कर सकते हैं। छब्बीस सौ चौहत्तर इसकी वैकेंसीज हैं एसएसए सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट, ठीक है दोस्तों। तो ईपीएफओ का ये नोटिफिकेशन है और बस अच्छे से तैयारी करिए और आगे बढ़िए। Thank you so much.